नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। 2024 लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, बिहार में एनडीए के अंदर सीट शेयरिंग के फॉर्मूले को तय करने का दबाव भी बीजेपी के ऊपर लगातार बढ़ते जा रहा है। बीते दिन जिस तरीके के बयान उपेंद्र कुशवाहा, चिराग पासवान और जीतन राम Manjhi के पार्टी के तरफ से दिए गए, वो बताते हैं कि अब बिहार में एनडीए के अंदर प्रेशर पॉलिटिक्स भी शुरू हो गई है और तमाम सहयोगी दल चाहते हैं कि अब बीजेपी उनके सीटों को फाइनल कर दे और प्रेशर पॉलिटिक्स भी है कि जितनी सीटें बीजेपी दे उससे ज्यादा झटकने की कोशिश कर ली जाए। और इसके लिए तमाम बयान चिराग पासवान, उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम Manjhi की पार्टी के तरफ से दिए गए। उपेंद्र कुशवाहा ने साफ कह दिया कि तीन सीटों से कम पर तो बात ही नहीं बनेगी। चिराग पासवान कहते हैं 2019 की जो तमाम सीटें हैं उस पर लोजपा रामविलास के उम्मीदवार उतरेंगे और जीतन राम Manjhi कहते हैं कि हमें एक सीट ही क्यों सुरक्षित मिलेगी, हमें एक सामान्य सीट भी चाहिए। और उन्होंने जिस सीट पर दावा ठोक दिया है वो सीट है नवादा की। अब देखिए, बिहार की राजनीति में दो तीन सीटें हैं जो काफी ज्यादा अभी से हॉट बन गई हैं, जिसमें एक हाजीपुर की चर्चा तो खूब होती है एनडीए के अंदर और दूसरी सबसे ज्यादा चर्चा होती है नवादा की। अब नवादा सीट पर मौजूदा सांसद हैं पशुपति पारस के चंदन सिंह, जो कि सूरज भान सिंह के भाई हैं। 2024 में भी चुनाव लड़ने की तैयारी में हैं, लेकिन इस सीट पर जीतन राम Manjhi के दावे ने उनके हाथ पांव फुला दिए हैं। अब जीतन राम Manjhi साफ कहते हैं कि हमें एक सीट क्यों दी जाएगी, जब तमाम सहयोगी दलों को दो से अधिक सीटें मिलेगी तो हमें भी कम से कम दो सीटें तो मिलनी ही चाहिए, जिसमें एक गया की सुरक्षित सीट तो लगभग तय है, लेकिन दूसरी सीट जिसका नाम उन्होंने लिया है वो है नवादा की सीट। अब नवादा की सीट पर दावा ठोकने के पीछे उनका कारण है कि इस सीट पर दलित महादलित वोटरों की संख्या सबसे ज्यादा है, लगभग पांच लाख के आसपास है। और ऐसे में दलित नेता होने के नाते वो इस सीट को अपने पाले में करने की कोशिश करते हैं। हालांकि चंदन सिंह भले ही भूमिहार हैं, लेकिन जिस पार्टी से वो 2019 में सांसद बने वो भी दलितों की पार्टी कही जाती है, रामविलास पासवान की पार्टी कही जाती थी और वो पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी थी। हालांकि अब पार्टी में टूट हो गई है, पार्टी के अंदर खुद बवाल मचा रहता है, चाचा भतीजे की लड़ाई होती है, किसके खाते में नवादा जाएगा ये कोई बता नहीं सकता है। और उन दोनों के झगड़ों के बीच में नवादा की सीट पर Jitan Ram Manjhi ने दावा ठोक दिया है। लेकिन क्या दावा ठोक देने भर से उनको यह सीट मिल जाएगी? यह सबसे बड़ा सवाल है। सबसे पहले नवादा की सीट के समीकरण को हम आपको बता देते हैं, जातीय समीकरण, क्योंकि उसी के आधार पर बिहार में जोड़ तोड़ की राजनीति होती है, उसी के आधार पर टिकट बांटे जाते हैं, उसी के आधार पर वोट गिरते हैं, तो उसको भी समझ लीजिए। यहाँ पर सबसे ज्यादा वोटर दलित महादलित हैं, लगभग साढ़े चार से पाँच लाख के आसपास। उसके बाद भूमिहार वोटर लगभग चार लाख हैं। उसके बाद यहाँ पर यादव वोटर हैं जिनकी संख्या ढाई लाख है, और उसके बाद मुसलमान जिनकी संख्या दो लाख है, कोयरी कुर्मी धानुक की संख्या ढाई लाख है और वैश्य की संख्या लगभग एक लाख से थोड़ा बहुत ज्यादा होगी। यानी कि दलित महादलित यह सीट इस वजह से कई सालों तक सुरक्षित सीट रही। 2004 तक एससी के लिए यह सीट को सुरक्षित रखा गया, लेकिन 2009 से यह सीट सामान्य श्रेणी में कर दी गई, यानी कि अब यहाँ पर हर कोई चुनाव लड़ सकता है। और उसी के बाद से लगातार इस सीट पर बीजेपी का कब्जा है। बीजेपी कहिए या फिर एनडीए कहिए। 2009 में भोला सिंह, 2014 में गिरिराज सिंह और 2019 में एनडीए के तरफ से लोजपा के सिंबल पर Chandan Singh. लेकिन अब 2024 आ रहा है और 24 को लेकर एनडीए के अंदर पहले से ही घमासान है, कौन सी सीट किसको मिलेगी ये खूब आपस में अभी दांव पेच करे जा रहे हैं। खासकर लोजपा के अंदर है। चिराग कहते हैं कि पुरानी सीट पर हमारी पार्टी लड़ेगी, लोजपा रामविलास लड़ेगी, लेकिन पशुपति पारस कहते हैं कि हमारे पांच सांसद हैं, हमको ज्यादा सीटें चाहिए। अब चाचा भतीजे में किसको कौन सी सीट मिलेगी ये कहना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन इन चाचा भतीजे की लड़ाई में नवादा की सीट पर जीतन राम मांझी ने दावा ठोका है। उनका कहना है कि दलित प्लस भूमिहार का कॉम्बिनेशन यहाँ पर सटीक बैठता है और वो चाहते हैं कि उनकी पार्टी को यह सीट मिले, और किसके लिए ये जानना सबसे ज्यादा जरूरी है। देखिए, जीतन राम मांझी जो इस सीट पर दावा कर रहे हैं उसके पीछे सबसे बड़े कारण है Romit कुमार। Romit कुमार पूर्व सांसद जहानाबाद के अरुण कुमार के भतीजा हैं। अरुण कुमार तीन भाई, अरविंद कुमार, अरुण कुमार और अनिल कुमार। अरविंद कुमार थोड़ा कारोबारी हैं, राजनीति में सक्रिय कम रहते हैं, लेकिन उन्हीं के बेटे हैं Romit कुमार। अरुण कुमार तो पहले से भी सांसद रहे हैं, अभी लोजपा में हैं। एक बार फिर से चिराग की पार्टी से जहानाबाद लड़ने की उनकी चर्चा सबसे ज्यादा है।
अनिल कुमार टेकारी से हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के ही विधायक हैं और उन्हीं के भतीजे होते हैं रोमित कुमार, जो कि जीतन राम Manjhi के बेहद करीबी हैं और चुनाव लड़ने की इच्छा रखते हैं नवादा की सीट से। लेकिन नवादा की सीट क्या बीजेपी जीतन राम Manjhi के मांगने भर से उनको दे देगी? क्या चंदन सिंह का टिकट इतनी आसानी से कट सकता है? ये बड़े सवाल हैं। एनडीए के अंदर बीजेपी के बारे में एक बात साफ कही जाती है कि जब भी किसी को वो टिकट देती है या कहिए कि सीट शेयरिंग में उनके खाते में सीट देती है, तो वो इस बात को भी जानना चाहती है कि वो किसे उम्मीदवार बनाएंगे। लेकिन अगर रोमित कुमार की उम्मीदवारी को लेकर जीतन राम Manjhi बीजेपी के पास जा रहे हैं तो मुश्किल में फंस सकते हैं, क्योंकि रोमित कुमार कोई बड़ा चेहरा नहीं है, उनसे बड़े-बड़े नेता भी बीजेपी के पास खुद हैं और ऐसे में उनके लिए यह सीट बीजेपी छोड़ दे थोड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर लोजपा रामविलास और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के अंदर ऐसे ही खटपट होती रही और चिराग पासवान अगर चंदन सिंह को नवादा लड़ाने को तैयार नहीं हुए, किसी और की बात करने लगे और चंदन सिंह माने नहीं, तो फिर एक कॉम्बिनेशन बीजेपी यहां बना सकती है। एक तो चर्चा है कि बीजेपी खुद चंदन सिंह को टिकट दे दे, लेकिन मुझे लगता है कि बीजेपी नवादा की सीट पर खुद किसी को सिंबल नहीं देगी। ज्यादातर उम्मीद है कि वह इस सीट पर दलित प्लस भूमिहार का कॉम्बिनेशन बनाने का ज्यादा काम करेगी और इसीलिए किसी दलित नेता की पार्टी को इस सीट पर सीट शेयरिंग में यह सीट उनके खाते में दी जा सकती है, चाहे चिराग की या पारस की या फिर जीतन राम Manjhi की। तो ऐसे में चिराग और चंदन सिंह के बीच अभी 36 का आंकड़ा है और ऐसे में कम ही उम्मीद है कि चंदन सिंह को चिराग पासवान अपनी पार्टी से सिंबल दे। पशुपति पारस का क्या होगा थोड़ा कहना मुश्किल है कि उनको कितनी सीटें मिलेंगी कितनी नहीं मिलेंगी, लेकिन अगर जीतन राम Manjhi की पार्टी के खाते में यह सीट जाती है तो वैसी परिस्थिति में बीजेपी उनको कैंडिडेट के साथ सीट दे सकती है और कहेगी कि चंदन सिंह के साथ आप यह सीट ले लीजिए, अपना सिंबल चंदन सिंह को देकर चुनाव लड़ा लीजिए। ये दो चेहरों की चर्चा एनडीए खेमे से नवादा की सीट पर जरूर हो रही है। अब बात कर ले इस सीट पर महागठबंधन की। पिछले 2009 से लगातार इस सीट पर आरजेडी अपना उम्मीदवार उतार रही है, जब से यह सीट सामान्य श्रेणी में आई है। 2004 में जब यह सुरक्षित थी तो आरजेडी ने यहां से चुनाव जीता था, लेकिन उसके बाद जदोजहद में है। राजबल्लभ यादव, विभा देवी लगातार चुनाव लड़ती रही हैं, लेकिन जीत उनके नसीब में नहीं आ रही है। ऐसे में अब महागठबंधन है, नीतीश कुमार की भी पार्टी अब आरजेडी के साथ है। ऐसे में अब देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि उम्मीदवार कौन बनेगा, लेकिन एमवाई समीकरण इस सीट पर फिट नहीं बैठता है और इस वजह से ऐसा कहा जा रहा है कि इस बार हो सकता है कि आरजेडी यादव चेहरे के बजाय भूमिहार चेहरे पर दांव खेले। अब विभा देवी पिछले बार भी तो चुनाव लड़ी ही थी, लेकिन हुआ क्या, एक बड़ी मार्जिन से वो चुनाव लगभग डेढ़ लाख वोटों से हार गई। उसके पहले भी उनके पति राजबल्लभ यादव भी लगभग इसी डेढ़ लाख के आसपास वोटों से चुनाव हारते रहे हैं। तो नवादा की सीट पर भले ही दमखम के साथ उतरने की कोशिश आरजेडी करती रही है यादव चेहरे के साथ, लेकिन एमवाई का समीकरण और अगर कुर्मी को भी जोड़ दे तो उतना फिट नहीं बैठता कि वो चुनाव जीत पाए। ऐसे में एक नाम की चर्चा जरूर चलती है और वो है नीलम देवी, मोकामा से विधायक अनंत सिंह की पत्नी, आरजेडी में है, भूमिहारों के एक बड़े चेहरा है अनंत सिंह और उनके बदौलत नवादा में लड़ाई लड़ी जा सकती है। अगर नीलम देवी को टिकट जाता है तो यह भी कहा जाता है कि विभा देवी भी ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगी, क्योंकि बैकडोर में कहा जाता है कि दोनों ही बिजनेस पार्टनर हैं, दोनों परिवार। तो ऐसे में नीलम देवी भूमिहार चेहरा, बड़ा भूमिहार चेहरा और टक्कर नवादा की सीट पर दे सकती हैं, भूमिहार वोट बैंक में सेंधमारी कर सकती हैं। आरजेडी के वजह से यादव का भी वोट मिल जाए, मुस्लिम का भी वोट मिल जाए, कुर्मी का भी वोट मिल जाए, तो कहीं लड़ाई दमखम के साथ इस सीट पर होगी। लेकिन महागठबंधन में एक और चर्चा है कि अगर कहीं नीलम देवी को महागठबंधन की सरकार में मंत्री बना दिया गया, फिर तो एक बात तय हो जाएगा, मंत्रिमंडल का अगर विस्तार हुआ तो, कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगी। ऐसी परिस्थिति में एक और चेहरा बताया जा रहा है और वो है पूर्व डीजीपी करुणा सागर। हाल ही में आरजेडी इन्होंने ज्वाइन किया है, लेकिन इनके बारे में चर्चा है कि जहानाबाद लड़ेंगे, लेकिन जहानाबाद में अभी मौजूदा तौर पर देखें तो जेडीयू के सांसद हैं और जेडीयू के बारे में यह भी चर्चा है कि वो सीट छोड़ने को तैयार नहीं है। तो फिर अगर जहानाबाद पर बात नहीं बनी तो करुणा सागर, जो कि भूमिहार समुदाय के नेता बन चुके हैं, अब अगर नवादा में उतरेंगे तो कुछ खेल कर सकते हैं। और इसके अलावा एक और चेहरा आजकल छाए हुए हैं, भोजपुरी सिंगर सुपरस्टार गुंजन सिंह। चुनाव लड़ने का दावा तो ठोक ही चुके हैं, कहां से लड़ेंगे ऐसा कुछ पता नहीं है। मुकेश सहनी की पार्टी के साथ रिश्ते मधुर किए हैं इन्होंने, लेकिन एनडीए में और महागठबंधन में इनके लिए जगह बने थोड़ा मुश्किल दिखाई देता है। अब चुनाव लड़ेंगे, किस पार्टी से लड़ेंगे या निर्दलीय लड़ेंगे और कितना छाप छोड़ पाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल जो नवादा की सीट पर है, यहाँ पर लड़ाई होगी, बड़ी दमखम के साथ लड़ाई होगी और चंदन सिंह किस सिंबल पर लड़ेंगे, ये देखने वाली बात बड़ा दिलचस्प है, क्योंकि चुनाव तो लड़ेंगे, एनडीए में बात नहीं बनी तो महागठबंधन में भी जा सकते हैं, लेकिन चुनाव लड़ेंगे। नीतीश कुमार के साथ उनके रिश्ते खराब नहीं है। तो इस सीट के समीकरण को देखें तो भूमिहार प्लस दलित महादलित का कॉम्बिनेशन तमाम समीकरणों पर भारी पड़ता है और इस समीकरण के आधार पर एनडीए का पलड़ा जरूर भारी है, लेकिन अगर महागठबंधन ने भी भूमिहार को उतारा तो यहाँ की लड़ाई बड़ी दिलचस्प देखने को मिल सकती है। देखना होगा कि एनडीए के खेमे से नवादा की सीट किसके खाते में जाती है और चुनावी चेहरा मैदान पर कौन बनता है। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।